असलाम अलेकूम आज हम बनाएंगे क्रीमी वाइप सोस पास्ता तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं पाने में हम वन टी स्पून नमक एट करेंगे और वन टेबल स्पून आइल एट करेंगे यहां मैंने पास्ता लिया है यह दो कप के बराबर है तो हम पास्ता को बॉइल होने देंगे पास्ता को हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है हम इसे 80 तू 90 परसंट पका लेंगे देखिए यहां हमारा पास्ता बस कुक हो चुका है इससे ज़्यादा हम और नहीं कुक करेंगे क्योंकि यह थोड़ा सा वाइट सॉस के साथ भी पकेगा बस इतना ही कुक करना है हमें अब इसका पानी हम ड्रेन करके अब फिर इससे हम थोड़े से थंड़े पानी से भी वॉश करें से यह होता है की इसका कुकिंग क्रोस्स यहीं स्टॉप हो जाता है आर यह ओर कुक नहीं होते हैं तो थोड़ा सा इस तरह से धंडा पानी इसकर आप पोर कर दीजिए ये तीन चमच बटर है, तीन चमच बटर मैंने पैन में एच किया है, और जैसे ये थोड़ा सा मेल्च हो जागा, मैं इसमें लसन एच कर लूगी, तो यहां लसन है, ये लगबग 2 टेबल स्कून के खरीब लसन है, लसन का फ्लेवर इस पास्ता में बहुत अच्छा आता है, तो आप भी लसन जादा यूज कीजिए, बस एक से दो मिनिट हम इसे फिल लसन को फ्राय कर लेंगे, बटर के साथ, जैसे ही लसन का फ्लेवर बटर में आ जाए, तो हम इसमें प्याज एट कर लेंगे, तो यहां मैंने बस हाफ प्याज लिया है, छोटी सी, इसे बारिक सा चॉप करके, यह थोड़ी देर हम सॉफ्ट होने तक फ्राय कर लेंगे, तो देखिए, यहां लसन और प्याज फ्राय हो गया है, हमारा, इसे हमें कलर नहीं चेंज होने देना है, बस इतना ही काफी है, अब इसमें मैं 3 टी स्पून मैदा एट कर लूँगी, मैदा एट करके हमें इस तरह से से विस्क से चलाना है, और अगर मैदा एट करने के बाद ऐसा लगें कि हमारा बटर कम है, तो हमें बटर और थोड़ा एट कर लेना, यहां तो ठीक कॉंटिटी है, 3 टेबल स्पून बटर और मैदा मैने सेम कॉंटिटी में लिया है, बस इसे थोड़ा सा हम हमें भून लेसे ताक्हे मैदे का कच्चा पन चला जाए, कलर चेज नहीं करना है हमें मैदे का, अब इसमें हम एक लान आशी उसक geography करेंगे मिल्क हमें थोड़ा थोड़ा करक 17 याई आपर यहां पर यह है तुन करने के मैं से मेंहें पर सब्सक्राइब कर लिया है और लंप बिल्कुल नहीं बने है यह जो प्याज और लेसन है यह दिख रहे हम इसमें मैदा पूरा डिजॉल्व हो गया है दूद के साथ अब इसमें हम थोड़ा सा ओरिगेनो एड करेंगे यह फ़ टीजपून ओरिगेनो है हाफ टीजपून चिली फ्लेक्स है थोड़ा सा नमक एड किया है मैंने क्यूंक इसमें अब चीज भी पड़ेगी तो चीज में भी नमक होता है और पास्ता बॉल करते वक्त भी हमने नमक अब हम इसमें चीज एड कर लेंगे तो यहां मैंने चेडार चीज और मॉसरेला चीज दोनों मिक्स है यह चीज यूज किया है मैंने आप चाहे तो कोईसी भी चीज यूज कर सकते हो प्रोसेस भी यूज कर सकते हो स्लाइस चीज भी यूज कर सकते हो यह पास्ता बहुत ही क्रीमी और वेगुल सॉसी आप जरूर इसे ट्राइ किजिएगा एक बार देखिए हमारा सॉस बिलकुल रेडी है अबस लास्ट ली हम थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर एट करेंगे यह लगबग हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर एट किया है मैंने अब हम इसमें अपना प दोस से पांच मिनिट के लिए पका लेंगे सॉस के साथ पास्ते को देखिए इतने अच्छी कुश्पु आ रही है और बहुती मज़िदार हमारा पास्ता बनकर तयार हुआ है हुआ है कि हमारा वाइट सॉस पास्ता बनकर तयार है आप भी जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजिएगा कैसी लगी आपको रेसिपी जरूर हमें बताईए रेसिपी पसंद आईए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और प्लीज चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पिर मिलेंगे इंशाल लाइक नही रेसिपी के साथ टेक कैर अलाह अपिस